Hello friends, welcome to Krishna creation. आज मैं आपको ये PONCHU बनाना बता रही हूँ। इसमें मैंने ट्रायंगल कपड़ा लिया है जो, तो उसलिए मैंने उसे शेप भी ट्रायंगल दी है और इसमें मैंने जो लेस लगाई है वाइट कलर की, उसी कलर की मैंने इसमें पाइपिंग लगाई है। तो आइए हम शुरू करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल KRISHNA CREATION को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें, पास ही बेल आइकन पर भी क्लिक करें ताकि नए वीडियो अपलोड करते ही आपके पास इसका नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे।
आइए मैं आपको कपड़े पर बताती हूँ कटिंग। उससे पहले मैं थोड़ा कागज़ पे आपको समझा देती हूँ। जैसे ये 1 मीटर कपड़ा है, हमें इसे डबल फोल्ड करना है, लेकिन हमें इसे ट्रायंगल में फोल्ड करना है। ये देखिए इस तरीके से। उसके बाद इसे एक बार और फोल्ड करके यहाँ ऊपर से स्लीव्स निकालनी है और नीचे की साइड से आगे पीछे के पर्दे निकालने हैं। यहाँ लंबाई आप ले सकते हैं जितनी लेनी हो। इस साइड से स्लीव्स और यहाँ स्लीव्स पे थोड़ा सा शेप देना है, ये इस तरीके से हल्का सा राउंड। और ये ट्रायंगल है कपड़ा, इसलिए मैंने इसे ट्रायंगल बनाया है PONCHU को। और यहाँ से नेकलाइन निकालनी है, इसमें मैंने ये राउंड शेप दिया है आगे पीछे, और सिर्फ आगे के पर्दे में हम थोड़ी सी शेप देंगे वी नेक के हिसाब से। मैं आपको इसकी कटिंग करके बताती हूँ। स्लीव्स में मैंने थोड़ा सा ही काटा है, आप चाहें तो और छोटी स्लीव्स भी बना सकते हैं। थोड़ा सा राउंड शेप देना है स्लीव्स में। यहाँ से गोल गोल गला काटना है यहाँ से, और इसे इस तरीके से खोल के सिर्फ आगे के पर्दे में हमें शेप देना है। ये देखिए इस तरह से वी गला काटना है छोटा। ये देखिए ये इस तरह से दिखेगा। ये आगे का पर्दा है जहाँ वी गला है और पीछे का पर्दा है जहाँ गोल गला है। ये इस तरीके से बनेगा। तो आइए अब कपड़े पर हम शुरू करते हैं। इसी तरीके से मैंने कपड़े को भी ट्रायंगल में डबल फोल्ड किया हुआ है। अब मैं इसे एक बार फिर से फोल्ड कर रही हूँ, जिससे ये पूरा 4 बरते कपड़ा हो गया है। ये देखिए इसे मैंने फिर से एक बार और फोल्ड किया। अब इसे मैं अपनी साइड से बिछाऊंगी, जहां आगे पीछे के पर्दे हमारी साइड होंगे। ये साइड, इस साइड से स्लीव्स आएगी जहां डबल साइड है, और यहाँ से आगे पीछे के पर्दे। सबसे पहले हम इसमें लेंथ लेंगे। लेंथ मैंने पूरी ली है, जितना भी कपड़ा है 28। यहाँ से नेक लाइन लेनी है। इसकी चौड़ाई मैं नेक की 3 ले रही हूँ, 3 इंच पे, और इसकी गहराई भी मैं 3 ले रही हूँ।
ये देखिए, यहाँ से हम इसे राउंड शेप देंगे। इसके बाद हमें सिर्फ आगे के पर्दे में जो शेप देनी है उसके लिए हम इसे नाप लेते हैं। 6 इंच पे एक निशान लगाते हैं। तो 3 इंच का हमने गला बना लिया है। उसके बाद हम 3 इंच इसमें शेप देंगे। वी गले के आकार में काटेंगे हम इसे। ये देखिए, 3 इंच की शेप दी है मैंने इसमें। अब मैं इसमें स्लीव्स के लिए थोड़ा सा राउंड शेप दूंगी। ये देखिए, इस तरीके से हल्का सा राउंड शेप देना है। अब चेस्ट के लिए जो सबसे पहले चेस्ट नापने के लिए हम पहले शोल्डर लेंगे। शोल्डर 7 है, 7 पे हमें निशान लगाना है। उसके बाद आर्म होल का भी हाफ 7 पे निशान लगाया है मैंने। अब यहाँ से चेस्ट में आप 4 प्लस करेंगे और उसके बाद उसे 4 से डिवाइड करेंगे तो जो आएगा उसमें आप यहाँ पर एक निशान लगा लें। जैसे ये 36 के हिसाब से मैं बना रही हूँ तो मैंने इसमें 4 प्लस किया है 40। उसके बाद मैंने इसे 4 से डिवाइड किया है तो 10 आया है। उसके बाद हम इसे 10 पर रख के तिरछा एक निशान लगा लेंगे और इस तरीके से पकड़ के आगे पीछे दोनों साइड निशान लगा लेंगे, जिससे एक जैसा रहेगा। ये देखिए, फिर यहाँ से हमें सिलाई लगानी पड़ेगी। इस तरह से मैंने ये निशान लगा लिया है चेस्ट का फिटिंग के लिए। अब मैं इसकी आपको कटिंग करके बताती हूँ। ये गला काट लिया है मैंने आगे पीछे का। उसके बाद हम सबसे पहले इसमें स्लीव्स की शेप देंगे। ये मैंने इसमें स्लीव्स की शेप दे दी है। अब हम इसे खोल लेंगे। इसे खोल के सिर्फ आगे के पर्दे में शेप देनी है। देखिए, इस तरह से आप इसे पकड़िए। ये इस तरह से ये आगे का पर्दा अलग हो गया है तो मैं इसे यहाँ से कटिंग कर लेती हूँ इस तरीके से। ये PONCHU की कटिंग हो चुकी है। देखिए, इस तरह से इसका नेक दिखेगा आपको। अब इसे सिलाई करने के लिए हम मशीन पर चलते हैं। सबसे पहले हम इसमें राउंड में पाइपिंग लगाएंगे, लेकिन उससे पहले इसमें जो वी गला बनाया है उसमें हम एक कपड़ा लगा के इसे अटैच करते हैं। जो कपड़े में गले की जो कटिंग निकली है उसी कपड़े को मैंने इसके ऊपर रखा है। ये सीधी साइड है, मैंने यहाँ से कपड़ा रखा है। अब हम इसे पलट लेंगे। ये देखिए, इसे पलटने के बाद यहाँ पर आप एक जैसा कपड़ा चारों तरफ जब हो उसके बाद आप इसमें पिन लगा लीजिए और फिर यहाँ पर एक सिलाई लगाइए। पिन लगाने से पूरे में कपड़ा एक जैसा दबाव में रहेगा। अब हम इस पर एक सिलाई ले लेते हैं। ये वी आकार में सिलाई आ जाएगी। ये देखिए, इसके बाद आप इस कपड़े की कटिंग कर लीजिए।
कटिंग करने के बाद थोड़े से इसमें कट लगाने रहेंगे। ये कट लगाने के बाद आप अंदर का कपड़ा बाहर की साइड करके इसमें एक ऊपर से फिनिशिंग की सिलाई लगाइए। ये देखिए, मैं इसमें आपको फिनिशिंग की सिलाई लगाकर बताती हूँ। इस तरीके से यहाँ एक सिलाई लगानी है। अब जो इसके अंदर का कपड़ा है हम उसे भी एक बार फिर फोल्ड कर देंगे। ये फिनिशिंग की सिलाई लगने के बाद जो एक्स्ट्रा ऊपर कपड़ा है उसकी मैंने कटिंग कर दी है। अब जो ये पीछे कपड़ा है इसे हम एक बार और फोल्ड कर देंगे। आप चाहें तो पहले से भी फोल्ड करके बाद में अटैच कर सकती हैं गले में कपड़ा। ये देखिए, ये आगे जो कट लगाया था वो तैयार है। अब हम इसमें पाइपिंग लगाएंगे। पाइपिंग लगाने के लिए मैंने वाइट कपड़ा लिया है। इसे इस तरह से बिल्कुल औरेब रखकर हमें कटिंग करनी रहती है। मेरा एक साइड से औरेब है इसलिए मैं इधर से कटिंग कर रही हूँ। ये पाइपिंग के लिए मैंने पट्टियाँ काट ली हैं। इन्हें इस तरह से आपस में जोड़ते हैं औरेब को एक के ऊपर एक रखकर इस तरह से हम यहाँ सिलाई लगाएंगे। पाइपिंग जोड़ने के लिए हमें अंदर से ही डबल सिलाई करनी है। ये देखिए, मैंने पाइपिंग की पट्टियाँ तैयार कर ली हैं। इसे मैं डबल पकड़कर इसका एक सेंटर पॉइंट लगा रही हूँ। इस साइड एक कट लगाऊंगी मैं हल्का सा, और एक कट मैंने जो PONCHU है उसके पीछे के पर्दे में भी लगा रखा है, सेंटर में पीछे का पर्दा है उसके सेंटर में मैंने लगाया है कट। अब इस पाइपिंग को इसके साथ अंदर की साइड से रखकर हमें अटैच करना है। मैंने इसे पिन से अटैच कर दिया है। अब इसे हम आगे की साइड से नापते हुए जो कॉर्नर है वी गले का, वहाँ पर भी हम एक इसे पिन से अटैच कर देंगे और जो बाकी की पाइपिंग है उसे हम आगे छोड़ देंगे। ये देखिए, इस तरीके से ये दोनों पाइपिंग इसलिए एक जैसी बचेंगी। हम इस तरह से इसे नाप सकते हैं कि दोनों एक जैसी बचेंगी आगे। अब मैं इसकी सिलाई करना शुरू करती हूँ। सबसे पहले जहाँ से नेक स्टार्ट हो रहा है वहाँ से हमें सिलाई लगानी है। ये पाइपिंग मैंने अंदर की साइड से लगाई है, हम इसे बाद में बाहर की साइड फोल्ड करेंगे।
ये देखिए राउंड गला है, हमें थोड़ा ध्यान से पाइपिंग लगानी है। ये पूरी सिलाई हो चुकी है राउंड में, सेंटर पे बिल्कुल सेंटर आया है। अब इसे हम फोल्ड करके इसके ऊपर से इस तरह से सिलाई लगाएंगे तो ये इस तरह से आ जाएगा। हम इसे कॉर्नर से स्टार्ट करेंगे, जहाँ पाइपिंग हमने खाली छोड़ी थी, ये इस तरह से फोल्ड करना है। फिर इन दोनों को आमने सामने फोल्ड करना है और एक के ऊपर एक रखकर इस तरह से सिलाई लगानी है। ये देखिए, ये इस तरह से आप सिलाई लगाते हुए पूरे गले में पाइपिंग को तैयार कर लें। ये चूँकि और एक पाइपिंग है इसलिए बड़ी आसानी से ये मुड़ जाती है। ये देखिए इस तरह से मैंने इसमें थोड़ी चौड़ी पाइपिंग लगाई है जिससे ये अलग से दिखे। ये देखिए ये कंप्लीट तैयार हो चुकी है इस तरह ये पाइपिंग। अब हम इसे नीचे से एक बार फोल्ड करेंगे, उसके बाद हम इस पर ये लेस लगाएंगे। इसे देखिए इस तरह से, ये इस तरह से नीचे से पट्टी फोल्ड करनी है। ये देखिए ये पट्टी फोल्ड हो चुकी है। अब इसके ऊपर मैं लेस लगा रही हूँ। जो वाइट कलर की लेस मैंने आपको दिखाई थी वो लेस एक बार पट्टी फोल्ड करने के बाद आप इसके ऊपर से लगाएंगे तो आसानी से लग जाती है। यहाँ जो आस्तीन का जो स्लीव्स का हिस्सा है वहाँ हमने थोड़ा सा कर्व दिया था, इसलिए हम यहाँ थोड़ी ढील देते हुए लेस को लगाते हैं तो ये ठीक से लग जाती है और पहनने पर भी ये फोल्ड नहीं होती है। ये देखिए ये लेस पूरी लग चुकी है। सिर्फ हमें स्लीव्स की साइड थोड़ी सी झोल देते हुए लगानी है लेस। ये मैंने इसे खोल के अंदर से इसके ऊपर मैं सिल देती हूँ तो ये बिल्कुल ट्रायंगल दिखेगा। अब हम इसमें साइड की सिलाई लगाएंगे। ये देखिए स्लीव्स के लिए हम इसमें साइड की सिलाई लगा रहे हैं।
और इस तरह से मैंने इसमें दोनों साइड सिलाई लगा दी है। आप अपनी फिटिंग के हिसाब से सिलाई लगा सकती हैं। और इस तरह से ये ट्रायंगल PONCHU तैयार है। इसमें जो ये पाइपिंग है इसमें आप कुछ लटकन भी लगा सकती हैं अपने हिसाब से। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे प्लीज़ लाइक कीजिए और मेरे चैनल KRISHNA CREATION को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching this video.